आज कल का लोगों का लाइफ अस्टाइल ऐसा हो गया है कि बीमारी गेर ही लेती है और एज जैसी बीमारी का नाम सुनकर ही दहशत हो जाती है यहें एक गंभीर और जानलेवा रोग है लेकिन वाशों की रिसर्च के बाद आब HIV एज का काफी हद तक इलाज संभव हो गया है क्या आपको पता है कि एज रोग HIV के इंफेक्शन से होता है HIV पॉजिटिव होने के बाद आठ रिंग दस साल में रोगी की प्रतिकार शक्ती बहुत कम हो जाती है जिसे एज केहते हैं एज के लक्षन बार बार बुखार आना याददाश्ट कम होना शरीर में दर्ध होना मूँप पलको के निचे या नाक में लाल पूरे बेंगनी या गुलावी रंग के धब्बे होना अधिक समय तक सुखी खांसी आना वजन कम होना रात को पसीना आना शरीर में दर्ध होना ऐसा करने से एज नहीं होता एज मरीज से हाथ मिलाने से एज ग्रस्त व्यक्ति के साथ उठने बैठने से एज के मरीज को गले लगाने से मच्चर वा मक्खियों के द्वारा काट लिए जाने से ऐसे करें बचाव अगर अस्पताल में खून चरवाने की जरूरत होती है तो एक बार जरूर पता लगा लें की किसी एज रोगी का तो नहीं शारीरिक संबंद बनाते समय हमेशा कॉंडों का प्रयोग करें हर किसी से शारीरिक संबंद बनाने से बचना चाहिए डॉक्टर के पास कभी जाएं तो नई सूई का इस्तेमाल कर रहे है या नहीं चेक कर लें हर प्रेग्निंट महिला को अपना HIV टेस्ट जरूर कराना चाहिए HIV यानी एज़ एक ऐसा रोग है जिसके बारे में लोग बात तक करना पसंद नहीं करते समाज के लिए यह एक जानलेवा बीमारी है हाला कि अब AIDS का इलाज medical science में उपलब्ध है कुछ लोगों को AIDS होने के लक्षन अपने अंदर दिखाई देते हैं लेकिन शर्म और जिचक के कारण हॉस्पिटल में अपना टेस्ट कराने नहीं जा पाते खास कर महिलाएं तो आज हम आपको बताएंगे के घर बैठे आप HIV की जाच कैसे कर सकते हैं यह बहुत ही आसान है यह मशीन भी pregnancy test kit की तरह दिखती है इस मशीन का नाम और अक्वीट टेस्ट है इसे design भी pregnancy test मशीन की तरह ही किया गया है ताकि नतीजा तेजी से पता चल सके उपर और नीचे के मसूबों की मालिश करने के 20 मिनट बाद मशीन रिजल्ट बता देती है तेस्ट स्टिक में अगर C लिखा हुआ आए तो HIV नहीं है लेकिन अगर T लिखा आए तो मतलब है कि खुद का टेस्ट करने वाला HIV पॉजिटिव है इस टेस्ट किट को अमेरिकी Food and Drug प्रशासन ने भी स्वीकार किया है इस किट की कीमत 60 डॉलर मतलब की लगभग 3800 रुप्ले है कई लोगों को इस किट के नतीजों पर शक होता है लेकिन इस किट को बनाने वाली कमपनी का दावा है कि नतीजे 90 फीसदी सटीक आते हैं नूट किट की सफलता को देखने के बावजूद भी स्वास्थे विशेशग उनी लोगों को चेताबनी दी है मित्रों HIV के लक्षनों को जानने से पहले यह जानना जरूरी है कि HIV होता क्या है तो दोस्तों IV यानि Human Immune Deficiency Virus एक विशानू है जो शरीर के इम्यून सिस्टम पर बहुत बुरा प्रभाव उरालता है और दिन प्रति दिन आदमी के शरीर को कमजोर करता है और अभी मारियों से लड़ने की क्षमता को धीरे-धीरे कम करने लगता है इंडिया की बात करें तो यहां AIDS के मामले रुपने का नाम नहीं ले रहे हैं यहां सबसे अधिक HIV AIDS के केस दज हुए हैं तो पहले स्थान पर मुंबई महाराष्ट्रा है वहीं दूसरे नंबर पर आंधरप्रदेश है एक सवे के अनुसार HIV के शुरुआती स्टेज में इसका पता नहीं चल पाता है और इंसान को इलाज करवाने में देर हो जाती है इसलिए आपको HIV के शुरुआती बारह लक्षनों के बारे में पता होना जरूरी है तो यह रहे बारह लक्षन हर दो-तीन दिन में बुखार होना और कई बार तेज बुखार आना HIV का सबसे पहला लक्षन होता है पहले की तरह हष्ट पुष्ट या तरोताजा महसूस नहीं करना इसके अलावा पहले से ज्यादा थकान महसूस करना या हर टाइम थकावत महसूस करना HIV का शुरुआती लक्षन होता है आप किसी तरह का भारी काम या जोरदार काम नहीं कर रहे फिर भी मांचपेशियों में हमेशा तनावर अकरन रहती है यह भी HIV का लक्षन होता है अगर आपकी उम्रह भी कम है और फिर भी आपके जोडों में दर्द और सूजन हो जाती है तो आपको HIV टेस्ट करवाने की जरूरत है अगर आप कम पानी नहीं पीते हैं, अधिक और परियाप मात्रा में पानी पीते हैं और फिर भी आपके गले में भयन कर खराश और पकनम हिसूस होती हो तो यह लक्षन अच्छा नहीं है अगर आपको बिना किसी वजह के सर में दर्द रहता है तो सचेत हो जाए अगर आपको सुबह के समय सिर दर्द में आराम रहता है और दिन बढ़ने के साथ साथ सिर दर्द बढ़ता जाता है तो यह भी HIV का सबसे बड़ा लक्षन है एक और बहुत बड़ा लक्षन अगर बिना किसी प्रयास के आपका वजन दिन प्रति दिन धीरे-धीरे कम होता जा रहा है तो यह जान लीजिए कि HIV में मरीज का वजन एकदम से नहीं घटता है हर दिन धीरे-धीरे बॉडी के सिस्टम पर प्रभाव परता है और वजन में कमी होती है अगर पिछले दो महीनों में बिना प्रयास के आपके वजन में गिरावट आए है तो चेक कर वा लें दोस्तों अगर आपके शरीर में बिना किसी बजा के शरीर में हलके लाल रंग के चिकते पड़ रहे हैं या रेशेज हो रहे हैं तो भी HIV का लक्षन है अगर आपके दिमाग में कोई तनाव नहीं है फिर भी तनाव से ग्रसित रहना और बात बात पर रोना आ जाता है तो नी संदेह आपको HIV की जाँच करवाना जरूरी है हर समय मतली आना या फिर खाना खाने के तुरंट बाद उटी होना भी शरीर में HIV के वाईरस का होना इंडिकेट करते हैं अगर आपको हर मौसम में जुकॉम रहता है पर मौसम आपके अनुकूल है और फिर भी नाग बहती रहती है हर समय चीक आती है और रुमाल का साथ हमेशा चाहिए होता है तो यह भी HIV का लक्षन है अगर आपको अधिक खांसी नहीं है फिर भी आपको खांसी रहती है खांसी में खून नहीं आता सुखी खांसी रहती है तो भी यह लक्षन HIV का हो सकता है अगर आपको इन में से अधिकाशत लक्षन अपने शरीर में लगते हैं तो आप HIV टेस्ट जरूर करवाएं